हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? भगवान करे आप स्वस्थ रहे, अच्छे रहे और मेरे वीडियो को देखते रहे। खाली आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, मेरे पूरे वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक भी कर देना। तो चलिए ऑपरेशन स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप मेरे हाथों में देख सकते हो सैमसंग गैलेक्सी का J250, जिसका ऊपर का जो टच है वो टूट चुका है। नीचे की ओर आप देख सकते हो इसका पूरा टूट चुका है, तो ये ऊपर का काम नहीं कर रहा है टच। तो आज हम इसका फोल्डर चेंज करके आपको दिखाने वाले हैं, जो टच और डिस्प्ले का कॉम्बो होता है। तो आप यहाँ पे इसका जो मॉडल है देख सकते हो J250 Samsung का। तो किस तरह से आपको चेंज करना है मैं करके दिखाऊंगा आपको। पहले तो इसको चेक ऑन करके आपको दिखाते हैं ये उसका पिक्चर आ रहा है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे शायद इसका बैटरी का डिस्चार्ज है तो इसलिए ऑन नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, जो बैटरी एलिमीटर आता है अलग से, तो उसके केबल से हम इसको चेक करके आपको दिखा देंगे तो जो इसका अंदर का डिस्प्ले अच्छा है या ख़राब है। तो कुछ इस तरह से आपको लगाना है, प्लस और माइनस, उसके बाद इसको ऑन कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो लिखा आ रहा है सैमसंग का J2। तो इसका पिक्चर जो आ रहा है वो ठीक है, पर नीचे की ओर से जो इसका थोड़ा सा धुंधला हो चुका है, इसका लेंस टूट चुका है, तो इसलिए हम पूरा फोल्डर ही चेंज कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप मेरे हाथों में देख सकते हो जो Samsung Galaxy J250 का नया वाला फोल्डर जो कि हम रिप्लेस करने वाले हैं। तो ये ओरिजिनल नहीं है पर फर्स्ट कॉपी अच्छे क्वालिटी का है, आप इसे ट्राई कर सकते हो। तो इसको ओपन कर लेंगे। सबसे पहले दोस्तों जो पीछे की ओर एक छोटा सा कवर होता है उसको निकालेंगे और इसके नीचे ही होता है जो फोल्डर का कनेक्टर, इस तरह से। तो उसके बाद हम पूरे फोल्डर को निकाल लेंगे स्टील ओपनर की मदद से। तो अगर ये टूटा हुआ है तो आप ध्यान से उठाइएगा, क्योंकि इससे आपको आपका हाथ कट सकता है। तो एकदम ध्यान से आपको इसको उठाना है। चलिए दोस्तों ये निकल चुका है पुराना वाला फोल्डर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो फोल्डर है इसका पुराना वाला, ये ओरिजिनल नहीं है, कॉपी वाला ही है। पहले किसी ने शायद इसको बदला हुआ था। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो थोड़ा सा कांच का टुकड़ा लगा हुआ है उसको हम अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। तो उसको साफ़ करने के बाद हम जो नया वाला फोल्डर है उसको एक बार चेक कर लेंगे अच्छी तरह से कि वो सही से काम कर रहा है या नहीं। आप भी हमेशा चेक कर लेना ताकि बाद में आपको नुकसान ना हो, इसलिए आप चेक करना ज़रूरी है। दोस्तों चेक करने के लिए सबसे पहले तो आपको इस कनेक्टर को इन करना है इस तरह से और यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। उसके बाद फिर से हम यहाँ पे बैटरी का चार्ज नहीं है तो हम बैटरी एलिमीटर का यूज़ करेंगे और इसको ऑन करके फटाफट से एक बार चेक कर लेंगे ये सही से काम कर रहा है या नहीं।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये अच्छी तरह से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं। हालांकि ये तो कॉपी है, ओरिजिनल नहीं है। तो ओरिजिनल में जो स्मूथनेस आपको मिलेगा यहाँ पे नहीं मिलेगा वो, तो ये कम खर्चे में आपको मिलेगा, तो इस तरह से आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। ओरिजिनल वाला थोड़ा रेट ज़्यादा होता है, तो वो आपको सर्विस सेंटर में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों ये हो चुका है चेक। तो अभी हम इसको निकाल लेंगे और इसमें गमिंग कर लेंगे। जो फोल्डर लगाने के लिए अलग से गम आता है वो ही वाला हम यूज़ करेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे गम लग चुका है, तो इसे 10-15 सेकंड के लिए सूखने के रखेंगे। और यहाँ पे जो ये नीचे का होम बटन है जो ऊपर से अलग से आता है, तो उसको हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे। तो चलिए दोस्तों ये बैठ चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो नया वाला फोल्डर है उसको लगा देंगे इस तरह से। पहले तो आपको कनेक्टर को इन करना है अंदर, उसके बाद इसको लगा देना है कुछ इस तरह से। फिर इसको स्लाइड करते हुए ऊपर की ओर स्लाइड कीजिएगा, एकदम से डायरेक्टली उसको बिठा मत दीजिएगा, स्लाइड करते हुए इसको लगाना है इस तरह से। तो देखिए कि कितना बढ़िया सा फिनिशिंग आता है, क्योंकि आप स्लाइड करोगे तो अंदर का जो आईसी होता है, पत्ता होता है, वो आराम से अपनी जगह पे बैठ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये कवर जो है ढक्कन, इसको लगा दीजिए छोटा सा, ठीक है। उसके बाद हम क्या करें, जो रबर होता है उससे हम इसको बांध लेंगे अच्छी तरह से, ताकि क्या होगा ये अपनी जगह से हिलेगा भी नहीं और जो बॉडी के साथ जो फ्रेम है मोबाइल का उसके साथ अच्छी तरह से बैठ जाएगा, चिपक जाएगा। तो बाद में जब आप उसको खोलोगे बढ़िया सा फिनिशिंग आता है इसमें। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, और चैनल में अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।